नमस्कार दोस्तों, मैं अतुल लोहिया, आज हम बात करेंगे UPSC 2019 मुख परीक्षा के लिए लोग प्रशासन विशय की टेस्स सीरीज के संदर हुए जैसा कि आपको ग्यात है कि 2 जून 2019 को UPSC परीक्षा हो चुकी है आप सब लोग जिन्होंने परीक्षा में शम्मिलित हुए हैं अब तक जाच भी कर चुके होंगे अपनी उत्तर उस्तिकाओं की कौन किस स्थिती में हैं किस की कितनी संभावनाएं हैं मुख परीक्षा में शामिल होने की जो लोग लगभग निश्चिन्थ हैं की मुख परीक्षा देने ही जा रहे हैं या कई लोग ऐसे भी हैं कि जो 50-50 वाली स्थिती में हैं मुख परीक्षा दे भी सकते हैं या नहीं भी दे सकते हैं हर स्थिती में अब सही समय है ये कि मुख परीक्षा की तैयारी को बहतर दिशा में आगे बढ़ाया जाए 2019 की मुख़ परीक्षा देनी है तब भी और नहीं देनी है परीक्षा तब भी ये सही समय होता है मुख़ परीक्षा की तैयारी को और मजबूत करने का एक सही दिशा और धार प्रदान करने का 2018 की हम फाइनल रिजल्ट देखें तो लोग प्रशासन विशय में अब काफी अच्छे नंबर आए हैं इंगलिस मीडियम में भी और साथ में हिंदी माध्यम में भी हमारे संस्थान के ही बहुत सारे ऐसे इस्टुएंट हैं जैने हिंदी मीडियम में 500 में से 270-275 प्लस नंबर आए हैं और एक नहीं कई सारे लोगों को और ये नंबर लगभग उस लेविल के नंबर हैं कि अगर GS और बाकी पेपर्स में अगर लगभग इस लेविल के नंबर हैं तो आप टॉप 100 या आप टॉप 200 में अपना इस्थान सुनिश्चित कर सकते हैं कहने का मतलब कि जो पिछले कुछ सालों से लोग प्रशासन विशय को लेके ब्रहम की इस्थिती थी कि इसमें नंबर नहीं आ रहे हैं पिएसे की परिक्षा में या रिजल्ट नहीं है दोहजार अठारा के रिजल्ट और माक्सीट देखने के बाद अब ये भ्रम की इस्थिती पूरी तरह से खत्म हो गई है और जो लोग लोग प्रशासन विशय को लेके तैयारी कर रहे हैं सोच रहे हैं लोग प्रशासन विशय से तैयारी के बारे में वो बड़ी निश्चित्ता पूर्व कब लोग प्रशासन विशय पे भरोसा करते हुए आगे बढ़ सकते हैं 275 प्लस नंबर किसी भी ऑप्सनल में आजकी डेट में एक बहुत अच्छे नंबर हैं जो आपको सफलता सूची में इस्थान दिलाने के लिए परयाप्ट है लोग प्रशासन विशय के साथ तो जो और एडिसनल बहुत सारी महत्य की बाते हैं कि ये विशय आपको निवंध या जी एस के भी बहुत बड़े सेक्सन में मदद करता है लोग प्रशासन विशय आपसनल वाले स्टुएंट्स को निवंध में 140 प्लस नंबर ही लगवक सबको आये हैं एथिक्स में सबके नंबर 100 प्लस हैं पॉल्टी गवर्नेंस में नंबर 100 प्लस हैं तो अगर इन सारी चीज़ों को देखें तो लोग प्रशासन विशय फिर से एक बहुत उभरता हुआ विशय बना है 2018 की रिजल्ट के बाद तो ऐसी इस्तिती में पूरे समर्पन पूरी बचन बद्धता के साथ अब समय है कि हम लोग प्रशासन विशय की तैयारी में लग जाएं समय बहुत जादा नहीं है जिनको 19 सितंबर से होने वाले मेंस में शामिल होना है तो बैसी इस्तिती में कम समय का हम कैसे सही ढंग से इस्तेमाल करें जो हमारी तैयारी है उसको अंतिम रूप दें उसमें एस सिरीज का बड़ा महत्तपून योगदान है सभाविक सी बात है कि ऐसे लोग जो 2019 मुख परीक्षा में शामिल हो रहे हैं वो विशय की तैयारी लगभख कम्प्लीट कर चुके होंगे मतलब एक अच्छी समझ और एक अच्छा नोट्स इन दौनों लेबिल पर उनकी तैयारी पूरी हो गई होगी तो अब ये जो समय है एक और महत्पून काम करने का कि हम अपनी लेखन शैली का विकास करें और इसके लिए प्रस्ण अभ्यास करना बहुत आवश्यक है अक्सर आपने सुना होगा कि आईएस की मुख परीक्षा में राइटिंग स्केल या लेखन शैली का बहुत महत्पून स्थान होता है इतना महत्पून की जो आपकी सफलता और असफलता में निर्णाय धूमी का निभाता है बच्पन से विज्ञान की परिभाशा हम पढ़ते आए हैं विशिष्ट वर व्यवस्थित ग्यान पर अगर कला की बात करें तो कला का मतलब होता है विशिष्ट वर व्यवस्थित अभ्यास हम अपनी कला का जितना निरंतर अभ्यास करते हैं उस कला में उतने ही बड़े कलाकार बनते हैं और उतने ही उस कला में माहिर होते हैं हम अभी बात कर रहे हैं लेखन शैली या लेखन कला की राइटिंग स्किल की सभाविक सी बात है कि ये भी एक कला है जो हम बाई बर्थ इसकला के साथ पैदा नहीं होते हैं बलकि अब भ्यास के द्वारा हमें इसकला को सीखना होता है Graduation या Post-Graduation लेविल तक सायद बहुत जरूवत नहीं होती है इसकला की क्योंकि बहुत straight forward प्रस्ण पूशे जाते हैं जिस तरीके से notes तैयारी होती है उसी तरीके के प्रस्ण होते हैं आसानी से हम उनको solve कर लेते हैं लेकिन UPSC की परीक्षा में जिस तरीके से प्रस्ण पूशे जाते हैं कि जब तक हमने पहले से उनका अभ्यास नहीं किया है तब तक उनके सही तरीके से उत्तर लिखने में कई सारी समस्याइं होती है जितने सफल स्टुवेंट हैं लगभक सबका समान दूप से कहना है कि जब तक हम 30 से 40 जार शब्द लिखने का अभ्यास नहीं कर लेते हैं मुख परीक्षा के पहले तब तक मुख परीक्षा में बहुत अच्छे नंबरों की उम्मीद नहीं कर सकते हैं 30 से 40 जार शब्द मतलब लगभग 10 साल के प्रशनों को सॉल्व कर लेना या दूसरे शब्दों में कहें तो 300 से 400 प्रशनों का अभ्यास कर लेना जब इतना महत्व है लेखन शैली का तो क्यों नहीं फिर हम इस लेखन शैली के विकास के लिए प्रयास करें और उसके लिए टेस्स सीरीज की बड़ी महत्वपून भुमिका है पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं कि मुख्ः परीक्षा में धीर गुत्तरिये प्रशन पूशना बंद हो गये हैं परिणाम स्वरूप number of questions काफी जादा हो गये हैं 28 प्रशन 1st paper में 28 प्रशन 2nd paper में मतलब 56 प्रशन पूशन पूशन जाने हैं स्लेवस में कुल 26 यूनिट है और 56 प्रस्न पूशे जाने है मतलब वास्तन हर यूनिट से 2 प्रस्न पूशे जाता है ऐसी यूनिट ऐसी स्थिती में पूरे स्लेवस को बहुत बहतर ढ़न से तैयार करना और फिर उनसे जुड़े हुए संभावित प्रस्नों का अभ्यास करना निस्संदे हमारे अंकों में काफी बड़ी मात्रा में बृध्धी कर सकता है एक पेपर में तीन घंटे में हमें लगवक तीन हजार से चौतीस सो शब्द लिखने होते हैं अगर हमने पहले से अभ्यास नहीं किया है तो फिर निश्चित समय में सही उत्तर लिखना एक्जाम हॉल के प्रैसर में सही उत्तर लिखना हमारे लिए कठिन हो जाता है देड़ सो देड़ सो शब्द या धाई सो शब्द के जहां प्रस्न है हर पाँच मिनिट बाद एक नया प्रस्न आधा मिनिट एक मिनिट हमें उस प्रस्न के आंसर को सोचने में लगता है उसका आंसर format करने में लगता है तो बैसी स्थिती में तीन घंटे मेंसे हमारा काफी समय तो केवल हर प्रस्न पर उसके आंसर format में ही खराब हो जाता तो अगर पहले से हमारी अतनी तैयारी नहीं है बहुत तेजी से हम सही आंसर लिखें निर्धारित शब्दों में लिखें तो फिर अक्सर ऐसे इस्थिती हो जाती है कि कई वार कुछ प्रस्ण छूट जाते हैं हम पूरा पेपर ही सॉल्वनी कर पाते या कई वार आंसर तो लिख देते हैं लेकिन बाद में हमें एहसास होता है कि शायद हमने जो प्रस्ण की actual demand थी उसको पूरा नहीं किया और कहीं ना कहीं हम थोड़ा बहुत उससे बटक गए इन सारी समस्याव चुनोतियों से निपठने का सबसे बहतर तरीका है कि हम पहले से ही writing skill develop करें और प्रस्ण अभ्यास करें इनी बातों को ध्यान में रख्टे हुए हमने UPSC के लिए एक test series का कारिकरम तैयार किया है जिसमें 10 test unit wise तैयार किये गए हैं और बात के 4 test overall syllabus के हैं कुल 14 test, एक test paper में 56 प्रस्ण तो अगर 28 गुणा 14 करें तो लगभग हम साढ़े 300 से 400 प्रस्णों का अभ्यास कर सकते हैं और इतने प्रस्णों के अभ्यास के बाद हम उम्मीद करते हैं कि मुख परिक्षा में शामिल हम जब हम होंगे तो बहुत बहतर तरीके से आंसर लिख पाएंगे जो बड़ी बड़ी और जादा महत्पून units हैं उनको अलग-अलग हमने test paper के रूप में किया है जो थोड़ा कम महत्पून छोटी unit हैं तो दो-तीन unit को आपस में मिलाये गया है लास में दो paper पूरे first paper के और दो paper पूरे second paper के हैं डेटेल जानकारी आपको वीडियो के साथ जो link है उस पर मिल सकती है हम अगर इस test series को गंभीरता से शामिल हो तैयार कर लें सारे syllabus को तो हम IES में भी अब की date में 280 plus number की उम्मीद कर सकते हैं लोग-प्रशासन विशय में मतलब सफलता की उम्मीद कर सकते हैं बन्रेव प्रशासन विशय में मतलब सकते हैं